हेलो गाई स्वागत है आप सब का तो आज हम बात करेंगे अदाणी ग्रीन एलर जी की और अदाणी टोटल केस में भूल गया था इसमें भी में भूल गया था यह केंडलिस्टिक पेटन की यह जो कल की जो यह केंडल बनी थी यह कुछ टाइप के मतलब कि यह हैंगिंग में यह पूरी तरीका से हेंगिंग में की ऑल्मोस हेंग लिए स्पिस की जो पर से जूंग इनका पिटाता हुं सब सबताए तो कुछ आपको katě आना चाहता हुं कि रच च्टो केसे की ज्याता होती तो यह फोडिसी घर और साथी जीज़ और यहा पर आपको बतादी इसको वे यह जो दोनों candle है इसको कहते है एक सेकंड बुलिश एंगल फिंग केंडल इसको कहते है जैसे कि इसका यह जो यह candle थी पहले की जो बेरिश थी उसको पूरा पूरा जो है यह खा गई इस तरीके से अगर आप आसान बासा में अगर आप समझे तो मतलब कि यह नीचे से लेकर यह जो उसके उपर तक अगर देखे तो पूरी की पूरी बेरिश है इसको पूरा अपने अपने बॉड़ी में समा लेती है उसके बाद देखी यह बुलिश केंडल होती है और इसके बाद देखी यह कितनी तेजी आई थी दस पसंद के आसपास की आजार रुपे को यहां अगर देखे तो यह जो है बताना भूल गया था कि यह थोड़ा सा बेरिशने का सिगनल है लेकिन अभी ज्यादा नहीं है क्योंकि इसके अंदर अभी देखे तो यह जो वोलियम है आज के दिन जो ही इतना स्यदा volume देखने को नहीं मिला लेकिन ये bearishness का signal जो है कल ही बता दिया था तो ये बात आपको बताना भूल गया था और अभी अगर देखे फिलाल सबसे पहले तो Bollinger Bank यहाँ पर लगाया हुआ है तो अभी इसका price अगर देखे तो 942 रुपे है और इसका जो ये middle line है Bollinger Bank का ये जो ओरेंज कलर की line है उसके जो है अभी ये एक अच्छा कासा support बन सकता है अभी फिलाल ये 25 रुपे दूर है तो सबसे पहला support ये है साथ ही साथ ये जो 5 days और 9 days का EA में है ये भी एक अच्छा कासा support कल के दिन बन सकता है और उपरी level के उपर ये इसी के जो उपरी line थी Bollinger Bank की जो की 1000 रुपे के करीब है उसी के आसपास जो है इसने resistant लिया था जब से hidden market की ये report आई है यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं ये सारा का सारा area के अंदर ये अभी ये upper line और middle line और जो lower line है उपर और नीचे की line Bollinger Bank की उन्हीं के बीच में ये अभी काम कर रहा है और यहाँ पर ये जो है इसका 21 दिनों का moving average भी हमने लगया है तो इसका अगर next support जो है इसके अंदर जो है ये जो candle बनी है hanging man हाला कि ये perfect hanging man नहीं है अदानी total gas में जो है उसमें जो है जो bearish candle बनी है bearish hammer वो जो है perfect बनी थी लेकिन यहाँ पर अगर देखे तो अब इसका अंदर जो fresh तेजी तभी आएगी जब ये इसका जो ये high है इसकी जो strength है वह थोड़ी सी weak हो रही है अभी ज्यादा वीक नहीं हुई लेकिन थोड़ी बहुत यहाँ पर weakness देखने को मिल रही है आज के कारोबार की अगर बात करें तो ठीक ठाक है अगर वोलियम की बात करें तो तो 54,000 करोड के असपास है और ये March 2022 में 52,000 करोड तो इसके अदर ज्यादा चेंज नहीं हुआ है ये बात अच्छी है कर्जा जो है थोड़ा सा ज्यादा है लेकिन ज्यादा चेंज नहीं हुआ वो अच्छी बात है वो कुछ ज्यादा बढ़ा नहीं है 60,000-70,000 क्रों इतना नहीं रहा, तो यह जो है inline है, ना ज्यादा कम है, ना ज्यादा ज्यादा है, और यहां पर अगर देखे, तो चलिए चार्ट के ओपर वापस जाते हैं, अब इसका 15 मिनिट का चार्ट हम देख लेते हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह कल का दिन है कल अगर देखें कि इसके रिजल्ट अच्छे आये थे तो इसी उमीद के वज़े से यहां पर जो है एक ऊपर की लेवल के ऊपर यह अपर सर्क्रिट लगा वहाँ पर टिका नहीं फिर पूरा दिन कंसोलिडेशन रहा और उ यह बंद हुआ और यहां पर अगर देखें तो यह इसका विकली चार्ट है और सबसे बड़ा इसका रिजिस्टन अगर देखें तो यह है जो कि 200 विक का मुविंग एवरेश है इसके आसपास जो है जब से ही रिपोर्ट आई है इसके उपर यह निकला नहीं है तो सबसे प होती हुए दिख रही है लेकिन अभी सपोर्ट जो है वह नजदीक है एक तो इसका जो फाइव वीक और नाइन वीक का जो मुविंग एवरेश है वह भी काफी नजदीक है 923 और 932 रुपे तो यहां पर भी जो है अच्छा का सपोर्ट मिल सकता है साथी साथ यह इसका मंथ हुए करया लेकर कि मेने बोला था कि अभी हो लेकिICIA कोशिश कर रहा है। लेकिन देख यह एक ठीकता है या नहीं वहीं हुआ देखिए दो डिन फ लगाताया अगरतो यह त्या लेकिन पर सबसे बहला बात इसका जहां बहुती डेख का मूविंग इवरेश है इसा उपर य की कोशिश की यह जो वाइट कलर की लाइन है यह 50 डेस का मुविंग एवरेज है उसके बाद यहाँ पर इसने वापस से उसके ऊपर निकलने की कोशिश की तो अब सबसे बड़ा जो है सवाल यहीं है और सबसे बड़ी नजर इसी के ऊपर निकले और वो भी अच्छे खासे व और उसको भी खोगर उपर निकले जब तक यह 50 डेस के मुविंग एवरे जो क्रोस नहीं करता सबसे पहली बात तब तक जो है इसके अंदर प्राइस के अंदर स्टेंथ देखने को नहीं मिल सकती और यह इन लाइन ही रहेगा मुझे इसा लग रहा है तब तक मतलब की और अगर देखे तो अब इसके सपोर्ट रॉपे का प्राइस है सपोर्ट की अगर बात करें तो सबसे पहला सपोर्ट अगर देखे तो 930 रुपे के आसपास क्यों आपर एक बुलिंग चर्बे की जो है विडिल लाइन खड़ी है और एक से दो दिन की बात है और यूसके अगर बात करें तो इसके अंदर सबसे पहलों मुझे इसा लग रहे कि थोड़ा बहुत सबेरे जो है एक गिरावर देखने को थोड़ी बहुत मिल सकती है 925-930 के आसपास की और उसके बाद हो सकता है वहाँ पर एक थोड़ा सा एक संभलने की कोशिश करे और अगर उपर क तरफ जैसे कि फिप्टी डेस के जो मुविंग इवरेश है उसके उपर नजर रहेगी अगर कुछ पॉजिटिव सप्राइज आता है इसके उपर निकलता है तब जो है एक ज्यादा पॉसिबिलिटी रहेगी कि इसके अंदर प्राइस के अंदर जो है स्टेंथ जो है वह द इसके उपर हमारी नजर रहेगी और कल के दिन अगर देखे तो थोड़ा बहुत नीचे आने के बाद वहां पर संभलने की कोशिश कर सकता है उपर में यह जो है थोड़ा सा रेजिस्टन यहां पर नो सो पचास कर सकता है ऐसा मुझे लग रहा है और अगर आपको यह वीड के साथ खुदी ले यह वीडियो में ने जो किसन परपस के लिए बने मेरे तरब से कोई भाई यासल के रेकमनेशन नहीं है थैंक्यू